Hello my dear friends, welcome to the Indian Advance Studies. आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ L I C H F L के बारे में पूरा डिटेल्स में कि इसके प्रोसेस कैसे और किस तरह से होते हैं। और उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि आई ए एस पेपर एक एक्सक्लूसिव और ऑफिशियल वेबसाइट है जहाँ पर आपको इससे रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन, अपडेट्स, नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिलेंगी। तो फिर पहले मैं यहाँ पे सर्च करूँगी। सर्च करते ही मैं यहाँ पे न्यू टैब में ओपन हो गई हूँ जहाँ पे लिखा है I A S paper dot net career. फिर मैं यहाँ पे क्लिक करूँगी। क्लिक करते ही मैं यहाँ पे न्यू टैब में ओपन हो गई हूँ जहाँ पे लिखा है L I C H F L recruitment 2022 notification, application, vacancy dates, eligibility and salary. आज मैं आपको इस वीडियो में इन सब के बारे में बताने वाली हूँ स्टेप बाय स्टेप कि इसके प्रोसेस कैसे और किस तरह से होते हैं। सो, यहाँ पे इसका कुछ इंट्रोडक्शन दिया गया है, जैसे कि L I C H F L के असिस्टेंट एंड असिस्टेंट मैनेजर का सॉरी मैनेजर पोस्ट का Application फॉर्म रिलीज हो गया है 4 अगस्त को, ये आज ही रिलीज हुआ है। फिर अब हम आते हैं टेबल ऑफ कंटेंट में। जैसे कि अगर आपको किसी भी टॉपिक के बारे में जानना हो, जैसे कि what does L I C H F L या फिर उसके highlights, dates, notification, vacancy, application form, application fees, admit card, centre pattern, syllabus, books, result, cut off, selection process, salary, promotion and career growth. इन सब में से अगर आपको किसी भी टॉपिक के बारे में जानना हो तो फिर आप उस टॉपिक पे क्लिक कीजिएगा और आप न्यू पेज में ओपन हो जाएंगे। <clears throat> सो, अब हम आते हैं Notification में। Notification आप दिया गया, Application फॉर्म रिलीज हो चुका है। Application फॉर्म आपको अगर फिल करना है तो फिर आपको इस लिंक पे क्लिक करना है और आप यहाँ से अपना Application फॉर्म फिल कर सकते हैं। जैसे कि आप इस पर क्लिक करिए, यहाँ पे आप न्यू पेज में ओपन हो गए हैं जहाँ पे Dates दिया गया है, जैसे कि Application फॉर्म आपका कब स्टार्ट हुआ, इसका लास्ट डेट कब है फिल करने का, आप पेमेंट कब तक, मतलब Application फ़ीस का, सॉरी Application फ़ीस आप कब तक दे सकते हैं, उन सब के बारे में यहाँ पे दिया गया है। और यहाँ पे दिया है कि Application फॉर्म आपको किस तरह फिल करना है। जैसे कि सबसे पहले आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर लिखना है, फिर अपना ईमेल सॉरी पासवर्ड डालना है इसमें, फिर सिक्योरिटी कोड डालना है। अगर आपने सारी इन्फॉर्मेशन फिल कर ली है तो फिर आपको सबमिट के बटन पे क्लिक कीजिएगा और आप न्यू पेज में ओपन हो जाएंगे जहाँ पे आपको अपना सारा name, roll number, date of birth, ये सारी इन्फॉर्मेशन देनी रहती है। फिर यहाँ पे इसका पीडीएफ दिया गया है कि आपको किस तरह Notification पीडीएफ यहाँ पे दिया गया है, आप यहाँ पे भी क्लिक कर सकते देख सकते हैं अपना Notification पीडीएफ। अब हम आते हैं what is sorry what does L I C H F L. L I C H F L क्या है, किसने स्टार्ट किया, कब स्टार्ट हुआ, इसमें कितने Vacancies है, कितने पोस्ट, इसका फुल फॉर्म क्या है, उन सब के बारे में यहाँ पे दिया गया है। फिर आते हैं हाईलाइट्स पे, जैसे कि name of the exam, exam का नेम क्या है, L I C H F L, इसका फुल फॉर्म है Life Insurance Corporation in Housing Finance Limited, इसका फुल फॉर्म है। अब यहाँ पे एग्जामिनेशन टाइम दिया गया वन ट्वेंटी मिनट्स, मतलब आपको टू आवर्स का टाइम मिलेगा पूरा एग्ज़ाम कंप्लीट करने के लिए।
और इसके टू फेजेस होते हैं। और आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम होता है और आपका Application फॉर्म में ऑनलाइन फिल करना रहता है। यहाँ पे ये नेशनल लेवल का एग्ज़ाम होता है, फिर ये कौन कंडक्ट करता है तो इस, इस एग्ज़ाम को LIC कंडक्ट करता है। फिर यहाँ पे 200 मार्क्स का पेपर होता है और इसका ऑफिशियल वेबसाइट दिया गया है और ये एग्ज़ाम इंडिया में ही होता है। फिर अब हमारे एग्ज़ाम Dates पे, जैसे कि अगर किसी भी चीज़ का डेट आता है, जैसे कि Notification और Application फॉर्म का डेट आ गया है और Application फॉर्म का लास्ट डेट है ट्वेंटी फिफ्थ अगस्त। फिर अभी एडमिट कार्ड और एग्ज़ाम डेट रिजल्ट इन तीन चीज़ का भी डेट नहीं आया है। जब भी आएगा डेट तो फिर आपको इस वेबसाइट के थ्रू सबसे पहले पता चल जाएगा। फिर अब हम आते हैं Notification में। Notification पीडीएफ आपको किस तरह डाउनलोड करना रहता है, कौन से वेबसाइट के थ्रू डाउनलोड करना रहता है। सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे आना रहता है। ऑफिशियल वेबसाइट पे आते ही आपको करियर के टैब पे क्लिक करना रहता है। क्लिक करते हैं आप न्यू पेज में ओपन हो जाएंगे और आप अपना वहाँ पे Notification पीडीएफ देख सकेंगे। और आपको कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई रहती है इंपॉर्टेंट, जैसे कि आपको Application फॉर्म आपको किस तरह फिल करना रहता है, Eligibility दिया रहता है कि कौन अप्लाई करने के लिए इसके एलिजिबल है, फिर एडमिट कार्ड कब रिलीज होगा, उन सब के बारे में दिया रहता है Notification पीडीएफ में। फिर यहाँ पे Vacancies दी गई हैं, अलग अलग पोस्ट के लोगों की, अलग अलग रीजन के लोगों की लोगों की अलग अलग Vacancies होती हैं। जैसे असिस्टेंट मैनेजर के लिए यहाँ पे थर्टी Vacancies यहाँ पे दिया गया और यहाँ पे ईस्टर्न के लिए जैसे कि सेंट्रल एंड ईस्ट सेंट्रल के लिए यहाँ पे सिक्स एंड टू दिया गया है। चंडीगढ़, मध्य प्रदेश, बिहार, झारखंड एंड ओडिशा के लिए है। ऐसे यहाँ पे और भी स्टेट्स के लिए दी गई हैं और ये Vacancies एवरी ईयर चेंज होते रहते हैं। फिर अब हम आते हैं Eligibility पे। Eligibility होता है कि आप इसको अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं या नहीं। Eligibility थ्री टाइप्स के होते हैं, nationality, education qualification and age limit. Nationality होता है कि अगर आप इंडिया के हैं तो ही आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और एज लिमिट, एज लिमिट अगर आप, आपकी twenty sorry twenty three years to thirty years के अंडर में है तो ही आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका एज ट्वेंटी थ्री ईयर्स से कम है या फिर थर्टी ईयर्स से ज़्यादा है तो आप इसको अप्लाई करने के लिए एलिजिबल नहीं है। फिर अब हम आते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन। एजुकेशन क्वालिफिकेशन होता है कि अगर आप ग्रेजुएशन टेंथ ट्वेल्थ सब पास हैं और आपका अच्छे परसेंटेज से आप पास हैं, जैसे कि ग्रेजुएशन में आपको सिक्सटी सिक्सटी परसेंट से एटलीस्ट आपको सिक्सटी परसेंट मार्क्स आना चाहिए। फिर यहाँ पे ग्रेजुएशन दिया गया fifty five percent for assistant LIC HFL के लिए, फिर यहाँ पे एसोसिएट्स के लिए दिया गया था। असिस्टेंट मैनेजर के लिए आपका मार्क्स होना चाहिए सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा होना चाहिए पीजी कोर्सेज के लिए। फिर अब हम आते हैं Application प्रोसेस। Application फॉर्म आपको कौन से वेबसाइट के थ्रू फिल करना रहता है। सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे आना रहता है। ऑफिशियल वेबसाइट पे आते हैं आपको करियर के टैब पे क्लिक करना रहता है। क्लिक करते ही आप न्यू पेज में ओपन हो जाएंगे।
जहाँ पे आपको उसमें सारी इन्फॉर्मेशन फिल करनी रहती है, जैसे कि आपका name, date of birth, registration number, roll number और address, phone number, email ID, father's name, mother's name, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको फिल करनी रहती है। अगर आपने सारी इन्फॉर्मेशन फिल कर ली तो फिर आप उसको फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर करना रहता है। आपको वहाँ पे और दिया रहेगा आपको किस टाइप में मतलब फोटोग्राफ स्टिक करने, जैसे कि J P J P G form में फिर लेस देन 500 के बी के अंडर में ही होना चाहिए और सिग्नेचर भी आपको करना रहता है। अगर आपने सिग्नेचर कर दिया, आपने फोटोग्राफ भी स्टिक कर लिया आपने, तो फिर इसमें कुछ डॉक्यूमेंट्स भी देना रहता है, जैसे कि Aadhaar card, PAN card, voter ID, driving licence, ये सारे डॉक्यूमेंट्स भी चाहिए रहते हैं, टेंथ ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन के मार्कशीट्स। और अगर आपने डॉक्यूमेंट्स भी दे दिया तो फिर यहाँ पे Application फ़ीस का ऑप्शन रहता है। Application form Application फॉर्म आप सॉरी Application फ़ीस आप किसी भी तरह दे सकते हैं, जैसे कि net banking, credit card, debit card, wallet, UPI या फिर नेट बैंकिंग, किसी भी तरह आप अपना Application फ़ीस दे सकते हैं। जैसे कि आप किसी भी जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, जैसे कि आप असिस्टेंट मैनेजर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो फिर आपकी फ़ीस रहेगी एट हंड्रेड रुपीज़। और एसोसिएट्स के लिए यहाँ पे दिया गया है eighteen percent G S T plus five hundred rupees, assistant के लिए एट हंड्रेड दिया गया। तो आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं आपको उतनी फ़ीस देनी पड़ेगी। अगर आपने सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है, आपने फ़ोटोग्राफ एंड सिग्नेचर भी कर दिया, डॉक्यूमेंट्स भी आपने सारे दे दिए हैं और अपना अपना Application फ़ीस भी दे दिया है, तो फिर आप पहले स्टार्टिंग से अपना Application फॉर्म रीचेक करिएगा। और अगर आपने रीचेक कर लिया और आप सारी इन्फॉर्मेशन आपकी सही है तो फिर आप सबमिट के बटन पे क्लिक कीजिएगा और आपका Application फॉर्म सबमिट हो जाएगा। फिर अब हम आते हैं admit card. Admit card exam पर टेन फिफ्टीन डेज़ पहले आती हैं। ये आप ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू देख सकते हैं। सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे आना रहता है। ऑफिशियल वेबसाइट पे आती है, करियर के टैब पे क्लिक करना रहता है। क्लिक करते ही आप जिस भी कैटेगरी मतलब जिस भी पोस्ट के लिए आप उसको अप्लाई किए हैं, हम जैसे कि एसोसिएट्स के लिए या फिर असिस्टेंट मैनेजर के लिए, असिस्टेंट के लिए, जिस भी लिए आप अप्लाई कर रहे होंगे उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते आप न्यू टैब में ओपन हो जाएंगे, जहाँ पे आपको अपना registration number, roll number, date of birth and password, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको फिल करना रहती है। कैप्चा भी फिल करना रहता है। अगर आपने सारी इन्फॉर्मेशन फिल कर ली है तो फिर आप उसको डाउनलोड भी कर सकते हैं या फिर प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं अपने फ्यूचर रेफरेंस के लिए कि आपको कभी भी काम आ सकता है। यहाँ पे दिया गया कि इसमें क्या क्या इन्फॉर्मेशन दिया गया रहता है, जैसे कि आपका नेम रहता है, फिर एप्लीकेंट्स और फोटोग्राफ रहता है, सिग्नेचर रहता है, candidates, date of birth, time and sorry date and time दिया है, posting instructions, gender, information on the examination centre, code of the examination centre, फिर यहाँ is sorry invigilator to sign यहाँ पे दिया है, फिर एप्लीकेंट्स टू साइन, फिर इंस्ट्रक्शंस या फिर गाइडलाइंस, ये सारी इन्फॉर्मेशन एडमिट कार्ड के अंदर दिया रहता है। फिर अब हम आते हैं सेंटर पे। आपको एग्ज़ाम सेंटर कहीं पे भी आ सकता है किसी भी स्टेट में, जैसे कि बिहार में। बिहार में कहाँ जाएगा?
मुजफ्फर सॉरी मुजफ्फरपुर या फिर पटना में जाएगा, गोवा में पानाजी में, आंध्र प्रदेश, चंडीगढ़, छत्तीसगढ़, दिल्ली, असम, गुजरात, हरियाणा, तेलंगाना, पुदुचेरी, कर्नाटका, केरला, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, ओडिशा, पंजाब, झारखंड, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड एंड वेस्ट बंगाल। इन सब प्लेसेस में आपका एग्ज़ाम सेंटर कहीं पे भी जा सकता है। फिर अब हम आते हैं एग्ज़ाम पैटर्न में। एग्ज़ाम पैटर्न होता है कि आपका एग्ज़ाम किस तरह से होगा, तो फिर आपका एग्ज़ाम ऑनलाइन मोड से होगा और आपको टू आवर्स का टाइम मिलेगा एग्ज़ाम कंप्लीट करने के लिए। फुल मार्क्स आपको टू हंड्रेड मार्क्स का रहेगा और number of questions two hundred questions रहेंगे। इंग्लिश लैंग्वेज का एग्ज़ाम रहेगा। फिर नेगेटिव मार्किंग के लिए two zero point two five marks रहेंगे और राइट क्वेश्चन के सॉरी राइट आंसर के लिए वन मार्क्स। फिर अब हम आते हैं किस तरह से मार्क्स डिस्ट्रीब्यूट होता है। जैसे जनरल सॉरी जनरल अवेयरनेस के लिए fifty question fifty marks and आपको टाइम मिलेगा फिफ्टीन मिनट्स का। इंग्लिश के लिए यहाँ पे fifty fifty question fifty marks, time thirty five minutes का। फिर quantitative aptitude and numerical ability के लिए fifty question fifty marks and thirty five minutes. फिर लॉजिकल रीजनिंग के लिए fifty question fifty marks and आपको तो टाइम मिलेगा थर्टी फाइव मार्क्स का। तो इस तरह से आपको hundred two hundred marks question paper रहते हैं और आपको टू हंड्रेड टू आवर्स का टाइम मिलता है। फिर सिलेबस, यहाँ पे सिलेबस दिया गया कौन कौन से सिलेबस आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे कि यहाँ पे numerical sorry numerical ability, quantitative aptitude, जैसे रेशियो एंड प्रोपोर्शन है, परसेंटेज है, मिक्सचर एंड एलिगेशन है, time and time work and wages है। ऐसे यहाँ पे और भी टॉपिक्स दी गई हैं, जैसे यहाँ पे लॉजिकल रीजनिंग है, इंग्लिश लैंग्वेज है एंड जनरल अवेयरनेस है। सारी बुक्स आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर आपको किस तरह से प्रिपेयर करना हर एक सब्जेक्ट के लिए, सबसे पहले आपको अपनी स्टडी के लिए टाइम टेबल बनाना रहता है। उसके बाद आपको स्टेप बाय स्टेप सारी बुक्स स्टडी करनी रहती है और आपको अच्छे से स्टडी करनी रहती है और आपको ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेना रहता अपने एग्ज़ाम के लिए। फिर अब हम आते हैं रिकमेंडेड बुक्स की, कौन कौन सी बुक्स आपको स्टडी करनी है, कौन से ऑथर के बुक्स स्टडी करनी है। जैसे कि लॉजिकल रीजनिंग के लिए, क्वांटिटिव एप्टीट्यूड के लिए, general awareness and English language. फिर अब हम आते हैं exam result. Exam result exam के कुछ दिन बाद आता है। ये आप ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू चेक कर सकते हैं। सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे आना रहता है। ऑफिशियल वेबसाइट पे आते ही आपको करियर के टैब पे क्लिक करना रहता है। क्लिक करते ही आप रिजल्ट और रिजल्ट के लिए और इस पर क्लिक करना रहता है। क्लिक करते ही आपको अपना name and roll number type करना रहता है। क्लिक और अगर आपने टाइप कर दिया है और आपने सबमिट कर दिया है तो फिर आप अपना रिज़ल्ट देख सकेंगे। और अगर आपने अपना रिज़ल्ट देख लिया है तो फिर आप इसका प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं या फिर डाउनलोड भी कर सकते हैं अपने फ्यूचर रेफरेंस के लिए। फिर रिजल्ट के अंदर क्या क्या इन्फॉर्मेशन दी गई रहती है उन सब के बारे में यहाँ पे दिया गया है। फिर अब आता है कट ऑफ मार्क्स। यहाँ पे कट ऑफ मार्क्स दिया गया है कि किस तरह से आपको चेक करना होता है कट ऑफ मार्क्स। और जैसे कि यहाँ पे दिया है general awareness fifteen to twenty five marks दिया गया है। लॉजिकल रीजनिंग के लिए fifteen to twenty five marks, English के लिए फिफ्टीन टू ट्वेंटी फाइव, हर एक सब्जेक्ट के लिए यहाँ पे fifteen to twenty five marks दिया गया है। फिर अब आते हैं सिलेक्शन प्रोसेस। सिलेक्शन प्रोसेस अगर आप prelim exam, main exam, interview में आप और मेडिकल एग्ज़ाम में सब में आप पास हो गए हैं, आपके सारे डॉक्यूमेंट्स भी सही हैं और आपका मेडिकल हेल्थ एग्ज़ाम में भी आप पास हो गए हैं, तो फिर आप इसमें सेलेक्ट हो जाएंगे। फिर अब होता है Salary एंड बेनिफिट्स। और अलग अलग पोस्ट के लोगों की अलग अलग सैलरीज होती है। जैसे असिस्टेंट के लिए रहता है twenty three thousand eight hundred and seventy rupees, associates के लिए twenty one thousand two hundred and seventy, फिर असिस्टेंट के लिए thirty two thousand eight hundred and fifteen rupees, फिर लीगल असिस्टेंट मैनेजर के लिए thirty two thousand eight hundred and fifteen rupees. और अगर आपने इस पर अप्लाई किया तो और आप इसमें ज्वाइन हो गए तो फिर आपको इसमें क्या क्या बेनिफिट्स रहेगा उन सब के बारे में यहाँ पे दिया गया है। और आपका इसमें क्या क्या वर्क रहता है। फिर फिर यहाँ पे प्रमोशन एंड करियर ग्रोथ दिया गया है। कुछ टाइम बाद आपका प्रमोशन हो जाएगा किसी भी पोस्ट में, जैसे कि अगर आप असिस्टेंट में हैं तो फिर आपका एसोसिएट्स में हो जाएगा, या फिर एसोसिएट्स में है तो फिर आपका असिस्टेंट मैनेजर में हो जाएगा। फिर यहाँ पे कुछ ऐसे कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो, अगर किसी भी टॉपिक के बारे में आपको डाउट हो तो फिर आप कमेंट कर सकते हैं। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में, सॉरी डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप वहाँ पर जाके चेक कर सकते हैं। Thank you so much for watching my video. Thank you.